Hello and I welcome you all world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now पहले ये बात कंफर्म नहीं थी, बट अब ये बात कंफर्म हो चुकी है। इंडिया ने बड़ा स्टेप लिया है। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ये जाएंगी यूके में क्वीन ऑफ इंग्लैंड, अब तो खैर फॉर्मर क्वीन ऑफ इंग्लैंड, इनके फ्यूनरल में। बहुत बड़ी बात है इनके अंतिम संस्कार में भारत के प्रेसिडेंट का शामिल होना। और यहाँ पर आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल है, president Draupadi Murmu to attend Queen Elizabeth the second funeral. और ये अकेली नहीं जा रही, दुनिया भर से टोटल 500 ग्लोबल डिग्नेटरीज आ रहे हैं और इनमें बहुत सारे आपको प्राइम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स दुनिया भर से मिलेंगे। यूरोप की जो बहुत सारी रॉयल फैमिलीज है, नेदरलैंड्स की रॉयल फैमिली, उसके अलावा स्वीडन की, डेनमार्क की, वहाँ से भी इनके बहुत सारे जो रॉयल्स हैं ये आ रहे हैं। और अगर मैं बात करूँ वर्ल्ड लीडर्स की, तो यूएसए के प्रेसिडेंट जो बाइडन यहाँ पर जाएंगे अपनी धर्मपत्नी के साथ। हालांकि यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जो बाइडन का जाना और इंडिया के प्रेसिडेंट के जाने में एक बड़ा अजीब सा आपको फ़र्क दिखेगा, अभी आपको बताऊंगा वीडियो में। और फिर शायद आप यहाँ पर एक मेरे क्वेश्चन का भी आंसर कर पाएँ कि क्या भारत को अपना प्रेसिडेंट यहाँ पर भेजना चाहिए था, नहीं। तो खैर अभी के लिए ये जान लो, बाइडन जा रहे हैं। उसके अलावा न्यूजीलैंड की जो प्राइम मिनिस्टर है जसिंडा एल्ड्रेन, ये जा रही हैं। ऑस्ट्रेलिया के जो नए पीएम बन चुके हैं एंथनी एल्बनीसी, ये जाएंगे। कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो, ये भी यहाँ पर जा रहे हैं। बांग्लादेश की longest serving prime minister Sheikh Hasina, ये भी जाएंगी। श्रीलंका के प्रेसिडेंट विक्रम सिंघे जा रहे हैं। पाकिस्तान से बताया जा रहा है कि शहबाज शरीफ शायद जा सकते हैं, बट प्रेसिडेंट का अभी के लिए वहां पर कंफर्म है नहीं। शी जिनपिंग भी लगता नहीं है कि यहाँ पर जाएंगे। और सबसे फनी बात तो यह है कि व्लादिमीर पुतिन को इन लोगों ने इनवाइट ही नहीं किया। एक्चुअली कई कंट्रीज हैं उनको बिल्कुल यहाँ पे इनवाइट नहीं किया गया। फॉर एग्जांपल म्यांमार की सरकार से किसी को इनवाइट नहीं किया गया। बट ओवरऑल फ्रांस के प्रेसिडेंट, साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट, जापान के एम्परर, सब लोग यहाँ पर जाएंगे क्वीन ऑफ इंग्लैंड के फ्यूनरल में। अब आप यहाँ पर पूछोगे वेट, मैंने कहा था कि कुछ बाइडन के जाने में और इंडियन प्रेसिडेंट के जाने में फ़र्क है। फ़र्क क्या है? फ़र्क देखो यहाँ पर यह है, पहली बात तो यूके का जो ऑपरेशन लंदन ब्रिज है ना, ये बुरी तरीके से इन्होंने मिसमैनेज कर लिया है। लंदन ब्रिज के अंदर आपको पता होगा इन लोगों ने प्लान किया था कि क्वीन ऑफ इंग्लैंड के मरने के 10 दिन बाद ये लोग क्या क्या करेंगे, किस तरीके से नया किंग बनाया जाएगा यूके में, वो बना दिया गया है। किंग चार्ल्स द थर्ड, ये आज के समय यूके के राजा हैं। उसके अलावा वेरियस और सेरेमनीज थी। फिर दुनिया भर के वर्ल्ड लीडर्स को इकट्ठा करना, रॉयल फैमिलीज को इकट्ठा करना, इनके लिए होटल्स मैनेज करना, ये सब ऑपरेशन लंदन ब्रिज का पार्ट है। तो अब क्या है कि इनकी मिसमैनेजमेंट की वजह से अब इन्होंने हाथ खड़े कर दिए। इन्होंने ये कहा है कि इतने सारे वर्ल्ड लीडर्स आएंगे ना कि सब लोग अगर अपनी कार्स में यहाँ पर घूमने लग गए तो पूरा लंदन ही यहाँ पर रुक जाएगा, सब कुछ ब्लॉक हो जाएगा। तो यूके की सरकार यहाँ पर ये बात कर रही है कि ज़्यादातर जो वर्ल्ड लीडर्स आएंगे उनको हम बिठा देंगे बस में। जी हाँ, यहाँ पर आप देख पाओगे no helicopter take a bus, world leaders told for Queen's funeral. ये यूके से बहुत सारी मीडिया रिपोर्ट्स कह रही है और ये बात काफ़ी हद तक ऑफिशियल ही है। हालांकि एक बात मैं कहूँगा, बाइडन के लिए स्पेशल रूल बनाया गया है। जो बाइडन को ये कहा गया कि आप कहाँ बस में बैठेंगे, आपकी सिक्योरिटी तो एक्स्ट्रा स्पेशल है, तो आपके लिए जो बीस्ट कार है ना, आपको पता होगा जो बाइडन जो प्रेसिडेंट है यूएसए के, इनकी स्पेशल कार है द बीस्ट, और ये कार ओवर द ईयर्स हर यूएस प्रेसिडेंट ने यूज़ करी है, ओबामा भी इसको यूज़ करते थे। बताया जाता है कि यहाँ पर सिक्योरिटी फीचर्स बहुत ज़्यादा स्टेट ऑफ द आर्ट है, एक मिसाइल हिट को भी एक बार को ये कार झेल सकती है, ऐसी बातें बताई जाती है। तो यूएस गवर्नमेंट ने यूके को क्लियरली बोल दिया, बाकी के जो वर्ल्ड लीडर्स हैं, चाहे एर्दोआन हो, मैक्रॉन हो, द्रौपदी मुर्मू जी हो, कोई भी हो, सबको बिठाओ आप बस में, मगर बाइडन साहब चश्मा पहन के आराम से बढ़िया अपनी जो बीस गाड़ी है इसमें घूमेंगे। जो मेरे हिसाब से एक बहुत ही ज़्यादा अजीब सा इनका रूल है। मुझे पता नहीं कि इंडिया को ऐसे रूल के साथ ये इनविटेशन एक्सेप्ट करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था। मैं यहाँ पर आपसे पूछूंगा आपका ओपिनियन कि आपके हिसाब से, मतलब इवन आफ्टर दिस इंफॉर्मेशन, इसके बियॉन्ड भी अगर मैं आपको बताऊँ तो क्या आप मानते हैं कि इंडिया की प्रेसिडेंट को जाना चाहिए था यहाँ पर या नहीं, स्पेशली आफ्टर दिस रूल। दूसरी जगह आप देख रहे हैं कि क्वीन ऑफ इंग्लैंड के मरने के बाद ना अब एक बहुत ही बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा हो गया है कॉमनवेल्थ ग्रुप पर। कॉमनवेल्थ ग्रुप आपको पता होगा एक स्पेशल ग्रुप है यूके की फॉर्मर कॉलोनीज का, जो भी गुलाम देश थे यहाँ पर इकट्ठा होते हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स यहाँ पर कराई जाती है, कुछ चैरिटी के इवेंट्स भी होते हैं। तो अब क्वेश्चन यहाँ पर ये उठ रहा है कि सिंस रॉयल फैमिली जिनके लिए इतनी इज्जत दिखाई जा रही है, इन्होंने यूके के कई पापों के लिए आज तक माफ़ी नहीं मांगी। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, जलियांवाला बाग, आप जान के हैरान होंगे, यूके ने आज तक भारत से जलियांवाला बाग कांड के लिए ऑफिशियली माफ़ी नहीं मांगी। हम लोगों ने ये नहीं कहा यूके को कि हमको कुछ मिलियंस ऑफ डॉलर्स दो कंपनसेशन में। काफ़ी बार डिमांड उठी है कि एक सॉरी तो बोल सकते हो, एटलीस्ट यहाँ पर कुछ लोग ये फील करेंगे कि आप मानते हो कि वो एक मिस्टेक थी, मगर वो भी नहीं करते। आज तक यूके ने कई मैसेकर्स के लिए, कई जेनोसाइड के लिए अपोलोजाइज किया नहीं है। जो नए किंग बने हैं, जो बाकी के प्रिंस हैं, इन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि कहीं ना कहीं जो पुराना एक आप कह लीजिए डेट है अपोलॉजीज का, ये इनको चुकाना होगा। दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि बहुत सारे जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट थिंकर्स ये कह रहे हैं कि कॉमनवेल्थ नेशंस को ना छोड़ देना चाहिए ये ग्रुप क्वीन की डेथ के बाद, क्योंकि अब सेंस बनती नहीं है वाई दिस ग्रुप एग्जिस्ट्स। और इवन टाइम मैगजीन ने इस पर रिपोर्ट पब्लिश करी है कि queen elizabeth के मरने के बाद हो सकता है कि बहुत से देश ना अपने जो रिलेशंस है ब्रिटिश मोनार्की के साथ ये चेंज करें। अब भी 2022 में भी हम क्यों आपकी मोनार्की की रिस्पेक्ट करें। और रिसेंटली न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया ने भी हिंट दे दिए हैं कि हो सकता है कि भविष्य में ये देश भी भारत की तरह रिपब्लिक बन जाए।
आपको पता है न्यूजीलैंड का पूरा नाम क्या है? The Commonwealth of New Zealand. क्योंकि न्यूजीलैंड में भारत की तरह कोई प्रेसिडेंट नहीं है। न्यूजीलैंड क्वीन ऑफ इंग्लैंड, अब तो खैर क्वीन नहीं रही, तो किंग ऑफ इंग्लैंड को मानते हैं ये लोग अपना प्रेसिडेंट, अपना हेड ऑफ स्टेट। तो यहाँ पे बात की जा रही है, इनकी पीएम ने रिसेंटली कहा है कि हो सकता है कि भविष्य में हम लोग एक रिपब्लिक बन जाए, मतलब कि जब इंडिया के खुद का प्रेसिडेंट है, खुद का पीएम है, हम लोग मोनार्की को इतना मानते नहीं है। तो इन्होंने हिंट दिया है कि फ्यूचर में ऐसा हो सकता है। अभी इमीडिएटली तो ये नहीं करेंगे ऐसा, बट फ्यूचर में इस दिशा में न्यूजीलैंड बढ़ सकता है। उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में भी बात की जा रही है कि क्यों ये लोग यूके की मोनार्की को इतनी इंपॉर्टेंस देते हैं, एक कंट्री जो इकोनॉमिक पावर में इंडिया से भी पीछे जा चुका है। What is so special about UK? तो कमेंट सेक्शन में शेयर करिएगा अपने थॉट्स, मैं जेन्युइनली जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। और उसके अलावा जिसकी कमेंट बहुत ज़्यादा थॉट प्रोवोकिंग हुई, अ, मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स यहाँ पर लिखे हैं, उनकी कमेंट को मैं पिन कर दूंगा कमेंट सेक्शन में ताकि बाकी लोग भी पढ़ पाए उस कमेंट को। So do share your thoughts. और इसी के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.